हाई स्टुडेंट्स हावा यू कैसे हो आप स्वागत आपका अपनी चैनल अकाउंटिंग गुरुजी में जब भी कोई लेटेस गोर्मेंट जोब अपर्चुनिटी आती है सबसे पहले मैं अपनी चैनल पर आपको बता देता हूं इसलिए अगर आप भी गोर्मेंट जोब क रिसर्च कर रहे हो सर्च कर रहे हो कौन से अपडेट आ रही है अप्लाई करना चाहते हो तो फटा फट से वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यहां 12 पास आउट के लिए एरपोर्ट अथोर्टी की तरफ से वकैंसी निकली वी है कोई भी स्ट्र हट एकू के जिनकी 51 पर्सेंट शेर गवर्मेंट के पास है तो उन में से एक है गर्णार आए र्फॉर्ट और अथर्टी हो फिर्फ वीडियो को लाइक कर देना और अप्लाइ लिंक भी आपको डिस्किशन ने प्रोवाइड हो जाएगा ठीक है यह हमारा ओफिशल वेबसाइट है जहां पे आप लेटेस्ट जो वगेरा जाकर सर्च कर सकते हो आपको जो भी जोब की इंफर्मिशन से मिल जाएगी इसका लिंक में दे दूगा या अगर इसका पूरा नाम बताएं यह बैसिकली जो फ्रेट स्टचिज होती है जैसे कि आपको पताओको लोजिस्टिक डिपार्टमेंट होता है जो जैसे कोई माल वहाद फलाइट जाती है जिनमें केवल माल जाता है एक फ्रेट जिनमें यातरी जाते हैं उनके साथ भी नाम रखा गया कार्गो लोजिस्टिक एंड अलाइट सर्विसिस कंपनी लिमिटेड जिसे CLAS यहां पर नाम दिया गया है तो असिस्टेंट सिक्योर्टी की जोब यहां पर निकली हुई है सबसे ची बात क्या है कि यहां पर कोई खास अलेजिबिल्टी नहीं है और आपका य अलमोस 10-12 दिन है तो अब अप्लाई कर सकते हैं अप्लाई ओनलाइन है सेलरी की बात करें तो 22,500 तक यहां पर आपको सेलरी मिलने वाली जो आपके सीधे अकाउंट्स में आएगी और आपका यह भी पूछना होगा कि अप्लिकेशन फॉर्म जो है वह आप यहां पर सकते ह तो आपको यहां पर समझना होगा अगर अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई की लास डेट है 15 नमबर ठीक है और जो एक्जाम हो सकता है वह अभी कंफर्म नहीं है बट दो महीने का गैप आप मानके चलिए जनवरी या फर्वरी में आपका एक्जाम जो हो सकता है ठीक है और 500 रुपे जर्णल ओबीसी एडबलुएस के लिए है जो एप्लिकेशन फीज चार्जेज एं से और फीमेल के लिए यहां पर 100 रुपे के चार्ज है अगर कोई फीमेल भी देख रही है चाहिए वह जर्णल से है उनके लिए भी 100 रुपी यहां पर चार्ज है तो यह अक्टूबर को 27 साल के पूरे हो चुके है तो आप अपलाई नहीं कर सकते है ठीक है बागी एज लिमिट वगएरा यहां पर आपको मिल जाएगी जो रिटेंशन वगएरा है वो सब आप चेक आउट कर सकते हैं ठीक है अब बात करते हैं कि जो भी आप यहां पर देखो जो प्रोसेस है वह क्या है कि जब आपने अपलाई कर दिया तो प्रोसेस क्या है सेलेक्शन का सबसे पहले जब आप फॉर्म फीलप करेंगे तो यहां पर कोपरेशन होगे कोपरेशन मिन्स आपका जो फॉर्म वगएरा भर रहे उसकी चेकिंग होगी जिसे हम आर्चिव चैक कहते हैं एक compost test होगा जो आप यहां पर देने वाले हो जो इसे आप return exam बोलते हो और उसके बाद medical आपका जिसे हम clinically assessment कहते हैं वो आपको यहां पर होगा उसके बाद आप select कर लिए जाओगे ठीक है पहले साल आपको यहां पर देखो नोटिफिकेशन भी मैं आपको दिखा देता हूं जो बेसिक नोटिफिकेशन है यहां पर ठीक है तो यह दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने official notification भी आपके सामने open कर दिया है जो जो AI CLS company द्वारा यहां पर निकला हुआ है और persistent security आपके सामने है और यह पैन इंडिया बैसिस पर है तो अलवर इंडिया के ओल्मॉस्ट बड़े सभी सेरों में आपर जो आपके लिए निकली भी है आगे चलते हैं चीज को समझते हैं आपर फीस वागेरा सब किलियर है एज क्राइटिर वैसे इनका कहना है कि अगर आप है वो मिल जाएगा अब रिटन इग्जाम के वारे में आप सब लोग पूछेंगे कि रिटन इग्जाम का क्या क्राइटेरिया रहेगा रिटन इग्जाम में यह मान के चलिएगा कि वह ही आपका मैथ्स रिजनिंग इंग्लिश और जर्नल अवेर्नेस यह चार करना होगा ठीक है ना लोग इन करने के लिए इस ओफिशल साइट पर आप अपना अकाउंट बनाएंगे जो रिजिस्टर पर क्लिक करेंगे रिजिस्टर करने के बाद आपको complete information जिसमें अधार कार्ड पैन कार्ड पैन कार्ड तो नहीं अधार कार्ड वगएर सब यहां प इंटर पर जाकर आप अपलाई कर लीजिए टाइम कम बचावा है लेकिन भड़ती अच्छी है सबसे बड़ी बात है कि कोई खास यहां पर इंट्रू वगएरा नहीं है आपने एक्जाम किलियर किया मैरीड लगेगी उस बेसपाग को हाईरिंग कर ली जाएगी ठीक है पैन इंडिया जोब से तो बड़े-बड़े सभी सेहरों में जोब है आप अपने नियर अबाउट सिटी को सलेक्ट कर सकते हैं जिससे कि आपको एक अच्छी जोब अपर्चुनिटीज नियर बाई मिल जाएग तो लिंक इंदर डिस्क्रिस्टिशन गो दियर एन अपलाई अफस्ट